नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल The Retail Investor में। दोस्तों यहाँ पे चर्चा होने वाली है mishtann foods लिमिटेड की, और जैसा कि आपको आपकी स्क्रीन में दिख रहा होगा स्टॉक पॉइंट सिक्स फाइव परसेंट की आज ये तेजी दिखा रहा है दोस्तों, ठीक है, और इक्कीस रुपये पचास पैसे के ऊपर सस्टेन लगातार कर रहा है, जो कि एक अच्छा साइन है। लेकिन जो मिष्ठान फूड है दोस्तों, इस स्टॉक ने पिछले कुछ समय में एक काफ़ी शानदार, शानदार नहीं कहना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग देखी है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, आप स्टॉक को देखें, पिछले पाँच दिनों में इसने ऊपरी स्तरों से ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट एक समय में तो साढ़े पाँच पर ज़्यादा की गिरावट दिखाई थी और इक्कीस रुपये सोलह पैसे तक ये स्टॉक आपको जाता हुआ दिखाई दे रहा था। फिर वहां से एक वापस से जंप हुआ दो परसेंट ज़्यादा का, और अगर पिछले एक महीने में आप देखेंगे तो स्टॉक ने ऊपरी स्तरों से ये देखें तो साढ़े बारह परसेंट ज़्यादा की गिरावट दिखाई है, ठीक है। और अब ये चीज़ बहुत बहुत ज़्यादा निवेशकों को डरा रही थी कि क्या इस बार और गिरावट होगी। देखिए, इसीलिए मैं बार-बार कहता हूँ एक चीज़, partial profit book, partial profit book आपको हमेशा हमेशा से करना चाहिए, ठीक है। लेकिन एक चीज़ याद रखिएगा, अभी जो ये आपको गिरावट दिख रही है इसके पीछे का रीज़न ये है, क्या है थोड़ी देर में बताऊंगा। कंपनी ने कन्वर्जन ऑफ सिक्योरिटीज को लेकर के कुछ बात कही गई है और उसका जो एवरेज प्राइस है, उसका जो एवरेज प्राइस है वो बहुत ज़्यादा नीचे है दोस्तों, और इसी कारण कुछ आपको झटके ये स्टॉक दिखा रहा है दोस्तों। But as a long term investor जो स्टोरी थी वो अभी भी इंटैक्ट है, क्योंकि आप समझिए कि मिष्ठान फूड में जो आपको ये रैली दिखी ना, इसके पीछे का रीज़न कोई आप कह सकते हैं, अ, एक बहुत ही ज़्यादा, अ, आप कह सकते हैं कोई बहुत बड़ी नेगेटिव, आप कह सकते हैं फेक रैली हो गई या बिना अच्छे नंबर्स के स्टॉक भाग रहा है, ऐसा कुछ नहीं था। कंपनी ने क्वार्टर थ्री और क्वार्टर फोर में मोर और लेस काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस की थी, ठीक है। और आने वाले समय में कंपनी के जो इथेनॉल को लेकर के, इथेनॉल को लेकर के जो बातें चल रही हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट थी। ये दोनों ही चीज़ें मिलकर के mishtann foods को एक बहुत बहुत ज़्यादा मजबूत दावेदार बना रही थी दोस्तों रैली की, और एट दी एंड रैली हुई भी। अगर आप मिष्ठान फूड में मेरे पुराने व्यूअर्स हैं, आपको एक चीज़ पता होगी, हम इसको सात रुपए से ट्रेंड कर रहे हैं दोस्तों। ये देखिए सात रुपये दस पैसे के आसपास था, सात रुपए से ट्रेंड कर रहे हैं। लेकिन अगर आप एज ए इन्वेस्टर स्टॉक में बहुत पहले से ही जुड़ गए होंगे तो भाई साहब आपके पास तो बहुत ही शानदार नंबर होंगे। क्यों? स्टॉक दो रुपए, टू रुपीज फोर्टी सेवन पैसा में था, वहां से आप देखें स्टॉक ने एट ट्वेंटी सेवन का परसेंट बल्कि एट थर्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न अपने निवेशकों को दे चुका है। अब प्रॉब्लम ये है दोस्तों, ये देखिए कंपनी ना, ये, ये इनके लेवल्स देखिए, अगर ये बीस रुपए जाती है तो फिर पहला ये आता है, कहां पर है आप इसको देखें, ये आता है आपका बाईस रुपए, कंपनी ने तोड़ के ऊपर गई और देखें एक समय चौबीस रुपए भी गई थी, तो ये आता है उसके बाद देखिए छब्बीस रुपए बीस पैसा। फिर आप देखिए छोटा सा एक हडल आपको मिलेगा, सीधा छब्बीस रुपए एक पैसा, अट्ठाईस रुपए, फिर तीस रुपए। तो अगर आप मिष्ठान फूड में आगे देख रहे हैं तो भाई साहब सबसे पहले छब्बीस रुपए, ठीक है, छब्बीस से अट्ठाईस रुपए, ये जो दो रुपए है ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट रेंज है, अगर जब तक इसे नहीं तोड़ेगा, और मैं आप बता दूं यकीन मानिए मिष्ठान फूड को ये तोड़ने में बहुत समय लगेगा। जब तक ये इसे तोड़ करके ऊपर नहीं जाता तब तक कोई भी बड़ी रैली हो इसके बारे में कोई नहीं हो सकता। हाँ, उसके बाद एक तीस रुपए का बड़ा इंपॉर्टेंट हडल है। और जिस दिन दोस्तों मैं आपको बता दूं, जिस दिन मिष्ठान फूड, वन सेकेंड, जिन मैं उनकी बातें कर रहा हूं जो लॉन्ग टर्म के टारगेट की चर्चा कर रहे हैं कि भाई वो कौन से लेवल ब्रेकआउट हो गए तो उसके बाद स्टॉक एक रैली दिखाएगा। इसने अगर मैं आपको मैक्सिमम दिखाऊं, आप देखिए इसने आपको मैक्सिमम दिखाया कितना, चौंतीस रुपये एटी एट पैसा, ठीक है। अगर मिष्ठान फूड थर्टी फाइव, जी हाँ, रुपीज थर्टी फाइव के ऊपर जाता है तो फिर ये उस टेरिटरी में चला जाएगा दोस्त, दोस्तों जो अभी कभी नहीं गया, कभी तक आज तक नहीं गया है। तो एज ए इन्वेस्टर आपको मैं बता दूं पैंतीस रुपए के ऊपर का इंतजार करें। अगर स्टॉक ने पैंतीस रुपए के ऊपर ये चला गया तो, तो फिर जिस प्रकार की तेजी, जिस प्रकार की रैली आप स्टॉक में देखेंगे वो अपने आप में फिनोमिनल रहेगी। ये तो मैं कुछ पॉजिटिव बातें कह रहा हूं, बट, बट और बट स्टॉक के लिए अब मुझे पर्सनली लगता है दोस्तों जो लेवल्स हैं वो fifteen, twelve to fifteen rupees, ये वो लेवल्स हैं जहां पे अगर स्टॉक तोड़ेगा दोस्तों, अगर तोड़ता है तो फिर वापस से स्टॉक वहीं आ जाएगा जहां से चला था, यानी वापस से उस प्रकार की वीकनेस आपको ये स्टॉक दिखाएगा, दिखा रहा होगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की थी, ठीक है। वापस से स्टॉक में गिरावट हो जाएगी। बट स्टॉक के लिए जो सबसे बड़ा जो ट्रिगर मुझे लगता है दोस्तों एज ए इन्वेस्टर आपको पता होना चाहिए, इथेनॉल। जी हाँ, इथेनॉल को लेकर के कंपनी ने अपने अपने अपडेट्स बीच में दे रहे हैं और खबर ये निकल के आ रही है, अभी कोई ऑफिशियल खबर नहीं है, बट हाँ आने वाले दो से तीन क्वार्टर में कंपनी का जो मिष्ठान फूड का जो इथेनॉल प्लांट है ये तैयार हो जाएगा। हाँ, एक डर है बैलेंस शीट बहुत खराब हो जाएगी, बट भारत सरकार जिस प्रकार से काम कर रही है दोस्तों, भारत सरकार जिस प्रकार से चीज़ें देख रही हैं इथेनॉल को लेकर के, खास करके कहाँ से, मेज से बने इथेनॉल को, वो कंपनी के लिए गेम चेंजर साबित हो सकता है। और मुझे पर्सनली लगता है अगर 2024 में बीजेपी की सरकार आ जाती है, मैं इसलिए नहीं कह रहा कि बीजेपी भाई गवर्नमेंट कोई, आप कह सकते हैं मैं कोई बहुत ज़्यादा गवर्नमेंट बाइस्ड हूँ, नहीं, मेरा ये कहना है जिस प्रकार के जो प्री डिटरमिन्ड रूल ऑलरेडी बने हुए हैं अगर वो बने रहते हैं तो फिर भाई साहब जिस प्रकार की तेज़ी आपको देखने को मिलेगी वो अपने आप में शानदार रहेगी, ठीक है। लेकिन जैसा मैंने कहा भाई उसमें रिस्क भी अभी भी है, लेकिन जो रिसेंट टर्म्स में आपको इतनी बड़ी गिरावट दिख रही है, आप देखो उसके पीछे का रीजन क्या है।
अब रीज़न है दोस्तों ये जो कंपनी ने भेजा है नोटिफिकेशन, ये नोटिफिकेशन कब की है? ये तेईस दो दो हज़ार चौबीस की, यानी आज से करीबन करीबन आप कह सकते हैं पाँच दिन पहले की है दोस्तों। क्या कहा जा रहा है इसमें? ये कहा जा रहा है भाई देखिए, रेगुलेशन है, we wish to inform you that the member of board of directors of the company through resolutions by circulation on twenty second January twenty twenty four considered and approve the conversion of एक करोड़ चालीस लाख, जी हाँ, one crore forty, one crore forty eight, forty eight lakh, one crore forty eight lakh warrants into one crore forty eight lakh equity share. जी हाँ, जो आप इतने सारे वारंट्स है उसे कन्वर्ट करके इक्विटी में कर दिया जाएगा एक फेस वैल्यू में on preferential basis at issue price of साढ़े तेरह रुपए का, ठीक है, यानी कि साढ़े तेरह रुपए का upon receipt of amount aggregated कितना, fourteen crore ninety eight lakh fifty thousand only at the rate of ten rupees one two five पैसा, ठीक है, पर वारंट, ठीक है, for the allottees person to exercise their right of conversion to equity share in according with SEBI, यानी जिनके पास भी इतना बड़ा होगा दोस्तों वो कन्वर्ट होकर के अब क्या हो जाएगा, आपके पास इक्विटी वारंट हो जाएगा। एवरेज वैल्यू क्या रही होगी, साढ़े तेरह रुपए की दोस्तों, ठीक है, इतना ही है। नाउ आगे कंपनी लिखती है consequent to today's conversion warrant equity share of four crore forty four lakh warrant shall remain pending for conversion which can only be converted into equity share upon payment of balance 75% of the warrant amount per issue price per warrant within 18 month date of warrant allotment, ठीक है, तो ये करना पड़ेगा पेमेंट बाकी लोगों को। लेकिन इससे क्या पैदा होगी दोस्तों, इससे स्टॉक में लिक्विडिटी बहुत ज्यादा पैदा हो जाएगी, ठीक है, बहुत बहुत ज्यादा लिक्विडिटी पैदा होगी, ठीक। तो इसके कारण एक दबाव आपको स्टॉक में देखने को मिल रहा है जो अभी भी लगातार सिर्फ और सिर्फ जारी है दोस्तों, ठीक है। लेकिन आप देखिए मिष्ठान फूड को अगर बताऊं, स्टॉक जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं सवा आठ रुपए की स्टॉक की पी है, ये याद रखिए। तीन रुपए की बुक वैल्यू, यानी आप कह सकते हैं सेवन टाइम्स के आसपास ट्रेड कर रही है बुक वैल्यू के, जो कोई बहुत खराब नहीं है। आपको मैं अगर इसकी अगर चर्चा करूं डेट टू इक्विटी, ये अभी भी अंडर बहुत ज़्यादा कंट्रोल है दोस्तों, ठीक है। और अगर, अगर हम आगे चलें इस चीज़ में दोस्तों, इसके क्वार्टर थ्री के आपको मैं नंबर दिखाता हूं। आप देखें क्वार्टरली नंबर्स, पिछले दो क्वार्टर 318 करोड़, और बल्कि आप जून से देखें 294 करोड़, 318 करोड़, 331 करोड़, लगातार तीन क्वार्टर्स में इतनी शानदार तेजी है। आप देखें कंपनी ने कभी भी इस प्रकार की तेजी नहीं दिखाई दी दोस्तों, ठीक है। और इतना ही नहीं, आपका जो आप कह सकते हैं ईपीएस 14 पैसे, 11 पैसे, 2 पैसे, 13 पैसे था, 69 पैसा, 87 पैसा और 93 पैसा, यानी लगातार तीन क्वार्टर में अपवर्ड ट्रेजेक्ट्री में इसका बिजनेस रहा है। और बात इतनी सी नहीं है दोस्तों, इसकी मिष्ठान फूड की कई लोगों को ये नहीं पता स्ट्रेंथ क्या है। होटल्स, ठीक है, रेस्टोरेंट्स, इसमें कंपनी अपने चावल को है बासमती राइस को सप्लाई करती है और जिस प्रकार की हॉस्पिटैलिटी सेक्टर में एक बूम देखने को मिल रहा है, ये बहुत पॉजिटिव है इसके लिए, ठीक है, ये कंपनी के लिए। और अभी दोस्तों ये तब नंबर आने जब एक्सपोर्ट बैन चल रहा है बासमती राइस का, ये कंपनी के लिए उतना अच्छा नहीं है। किसी दिन अगर खबर ही निकल के आती है कि हाँ भाई अब जो बासमती राइस का एक्सपोर्ट है वो ओपन होने वाला है, तो फिर ये कंपनीज के लिए बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी दोस्तों, ठीक है। प्लस कंपनी ने पिछले कुछ समय में आप देखेंगे तो एफ I I ने भी काफ़ी अच्छी होल्डिंग करके रखी है दोस्तों। कैसे आप देखें यहाँ पे पब्लिक ने आप देखिए तो अपना माल बेचा है, जहां 50.72% का स्टेक था वो घट करके seven point forty seven point nine five हो गया है, ठीक है। पिछले दो तीन क्वार्टर में यानी कंपनी ने बेचा है, कह सकते हैं पब्लिक ने बेचा है। एफ I I ने माल चुपचाप उठाया दोस्तों। आप देखें तो नोमुरा सिंगापुर लिमिटेड है, उन्होंने पिछले आप कह सकते हैं एक दो लगातार तीन क्वार्टर से बनी हुई है कंपनी, तो ये आप समझिए मिष्ठान फूड के लिए एक अच्छी चीज़ है दोस्तों। बट मेरा ये मानना है अगर आप इतने अच्छे रिटर्न पा चुके हैं, प्लीज़ पार्शियल प्रॉफिट बुक करना सीखें, क्योंकि इससे आपको ये रहता है कि एटलीस्ट भाई हमने पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लिया है, या 60-70% प्रॉफिट बुक कर लें और मात्र 30% यानी फ्री का स्टॉक रखें, ताकि आपको लगे यार हाँ प्रॉफिट भी हो गया, अब जो स्टॉक आने वाले समय में होगा अगर काफ़ी अच्छी तेज़ी भी होती है तो हम बैठ के आराम से इंजॉय करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो एक छोटी सी एनालिसिस आपके साथ शेयर करनी थी, अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद।